हाई माई एश्ट्रेंट्स आज मैं आप लोगों को मैगनिफाइंग ग्लास जिसमें कॉन्वेक्स लेंस लगा हुआ होता है उसकी सहाईता से सन लाइट में पेपर को जला कर दिखाने जा रहा हूँ तो आप लोग पूरा वीडियो ध्यान से देखिए यह मेरे हाद में कॉन्वेक्स लेंस है और मैं पेपर को रॉल करके आप लोगों को जला कर दिखाऊँगा मैं पेपर को रॉल कर रहा हूँ रॉल करने के बाद मैं मैगनिफाइंग ग्लास के फोकस के नीचे पेपर को रखूँगा फिर यह जलने लएएगा मैं वीडियो को आगे बढ़ा कर तुरा दिखा रहा हूं रॉल करने के बाद पर को रॉल कर लिया है और मैंनिफाइंग ग्लास जिसमें कॉन्वेस लेंस लगा हूँआ अब मैं मैं इसके फोकस के नीचे संलाइट को अड़्यस करके पेपर पे डालूंगा इसे थोई देर में यह जलने लगेगा और मैं संलाइट के फोकस को पेपर पे अड़्यस करता हूं अदर जांद यह देखिए थोड़ा थोड़ा धुमा उठना शुरू हो गया है इसे आप लोग भी अपने घर में करेंगे बट इसका फोकस एक छोटा सा पॉइंट होना चाहिए पेपर पे और थोड़ा उसे अस्थिर रख कर करना होगा यदि बार बार फिलाते रहेंगे पेपर पूरी त करेंगे अभी दूआ ही निकल रहा है इसे जलने में कोड़ समय लगता है क्योंकि यह माइनिफाइंग लास इतना पावर्फुल नहीं है माइनिफाइंग लास इतना पावर्फुल रहेगा पेपर उतने ही जल्दी जल उठेगा और यह देखिए यह पेपर पूरी तरह से जलना शुरू कर दिया है पूरी तरह से बिल्कुल इसे फ्लेम उठ रहा है और आप धूंगा देना बंद कर दिया है पेपर में फ्लेम आला ज्वाले के साथ यह जल रहा है तो आप लोगों ने देखा कि कॉन्वेक्स रेंज की ताहिता से पेपर को मुरू कैसे जला सकते हैं माई स्टुडेंट्स यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल लाइकन को जरूर दबाएं धन्यवाद